Hello friends, welcome to my YouTube channel English with S R Simar. आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ थर्टी इम्पोर्टेंट fixed prepositions. तो देखते हैं पहला डाई ऑफ या डाई फ्रॉम। तो डाई ऑफ का प्रयोग अपन तब करते हैं जब डाई के बाद कोई, ऑफ के बाद कोई बीमारी आए, और डाई फ्रॉम का प्रयोग तो कब करते हैं जब फ्रॉम के बाद कोई जो है कारण हो मृत्यु का। तो डाई का मूल रूप से अर्थ होता है मत, मरना। इसके साथ ऑफ भी लगता है, फ्रॉम भी लगता है, परिस्थिति के हिसाब से। देखिए पहला die of, he died of cancer, उसकी मौत कैंसर से हुई। यहाँ कैंसर है इसलिए डाई के बीच, डाई और कैंसर के बीच में क्या लगाया, ऑफ। लेकिन मौत अगर बीमारी से नहीं होती, किसी कारण से होती, तो हम लिखते फ्रॉम। जैसे he died from accident, he died from hunger. अगर भूख से, दुर्घटना से अगर मौत होती है तो वहाँ पर क्या लिखते, डाइड फ्रॉम। नेक्स्ट बात करते हैं क्योर ऑफ। क्योर ऑफ का मतलब होता है इलाज करना। अगर सेंटेंस में क्योर का प्रयोग जो है एक वर्ब के रूप में हुआ तो वहाँ पे इसके पीछे ऑफ का प्रयोग करते हैं, और एक नाउन के रूप में अगर क्योर का प्रयोग हुआ तो फिर इसके पीछे फॉर का प्रयोग करते हैं। जैसे the doctor will cure him of cancer, doctor उसका कैंसर से इलाज करेंगे, कै-, उसके कैंसर का इलाज करेंगे, तो doctor will cure him of cancer, cancer से इलाज करेंगे। अच्छा, क्योर का प्रयोग अगर नाउन के रूप में हो तो देखो एक बार, इलाज होना, क्योर फॉर का मतलब होता है इलाज होना। तो there is still no cure, अब भी कोई इलाज नहीं है फॉर एड्स, एड्स के लिए, या एड्स का कोई अभी भी इलाज नहीं है। जैसे मान लो quinine is cure for malaria, quinine जो है मलेरिया का इलाज है। तो इस तरह से क्योर ऑफ और क्योर फॉर, बहुत कन्फ्यूजन है, ध्यान रखना। क्योर ऑफ अगर वर्ब के रूप में है तो क्योर ऑफ, और नाउन के रूप में है तो क्योर फॉर आएगा इसके पीछे। ये प्रपोर्शन अक्सर जो है परीक्षा में पूछ लिया जाता है। होप ऑफ, होप फॉर का प्रयोग करते हैं, लेकिन सही है होप ऑफ यानी आशा करना। I hope of your success, मैं तुम्हारी सफलता की कामना करता हूँ, मैं तुम्हारी सफलता की आशा करता हूँ। होप ऑफ। रिफ्रेन फ्रॉम यानी दूर रहना। You should refrain from drinking, तुम्हें जो है शराब पीने से दूर रहना चाहिए। You should refrain from, refrain from यानी दूर रहना या बचना।
डिबार फ्रॉम, डिबार यानी डिबार फ्रॉम यानी रोक देना, किसी को रोक देते हैं तो डिबार फ्रॉम होता है। जैसे मान लो I was debarred from taking the exams, मुझे परीक्षा देने से रोक दिया गया, I was debarred. देखेंगे आपकी पैसिव वॉइस का वाक्य, I was debarred from taking the exam, मुझे परीक्षा देने से रोक दिया गया। नेक्स्ट है एक्यूज्ड ऑफ, एक्यूज्ड ऑफ यानी आरोपी होना। तो he was accused of her murder, वे उसके हत्या का आरोपी था, एक्यूज्ड ऑफ। अब एक नेक्स्ट वर्ड है एंग्री एट या एंग्री विद। तो फ्रेंड्स याद रखना, एंग्री एट का प्रयोग अपन तब करते हैं जब एंग्री एट के बाद कोई जो है वस्तु आए तो, लेकिन अगर व्यक्ति की बात हो रही है तो वहाँ पर जो है अपन पर्सन अगर है तो विद का प्रयोग करेंगे। तो देखो sentence, he got angry at my decision, वह मेरे निर्णय से गुस्सा हो गया। तो एंग्री एट क्यों आया, क्योंकि my decision जो है एक थिंग हो गई। लेकिन यही व्यक्ति की बात करें तो he got angry with me, वह मुझसे नाराज़ हो गया। तो व्यक्ति के साथ है तो एंग्री विद और वस्तु के साथ है तो एंग्री एट। नेक्स्ट है बॉर्न ऑफ यानी जन्म लेना। तो he was born of a rich family, उसका जन्म अमीर परिवार में हुआ। He was born of a rich family, उसका जन्म जो है अमीर परिवार में हुआ। नेक्स्ट है कॉन्फिडेंट ऑफ, विश्वासी होना। I am confident of your success, मैं तुम्हारी सफलता का विश्वासी हूँ, मुझे विश्वास है कि तुम्हें सफलता मिलेगी। I am confident for your success नहीं, I am confident of your success. Next है डिवॉइड ऑफ, डिवॉइड ऑफ यानी रहित, यानी जो नहीं हो। जैसे मान लो the place is devoid of human beings, इन स्थान जो है इंसानों से रहित है, यानी कि इंसान नहीं है यहाँ पर। The place is devoid of human beings, devoid of यानी रहित होना, यानी कि कोई चीज़ नहीं होना। डिप्राइव ऑफ यानी वंचित, कोई जिससे किसी चीज़ से वंचित रह जाता है तो डिप्राइव ऑफ वहाँ पर इसका प्रयोग होता है। Preposition fixed preposition है। तो I am deprived of my property, मैं मेरी संपत्ति से वंचित हूँ। I am deprived of, deprived of यानी वंचित होना। ये डिवॉइड ऑफ और डिप्राइव ऑफ जो है बहुत जगह पूछा जाता है। गुड एट, गुड एट यानी किसी चीज़ में दक्ष होना, निपुण होना। तो he is good at studies, वे अध्ययन में जो है निपुण है। गुड इन नहीं होगा, गुड एट, वीक एट, इस तरह से। जैसे मान लो he is good at, good at English, वह अंग्रेजी में निपुण है, दक्ष है। तो यहाँ पर इस तरह से गुड एट, वीक एट, इस तरह से। ग्रेटफुल टू, ग्रेटफुल टू का मतलब था कृतज्ञ, कृतज्ञ होना। तो ग्रेटफुल के साथ क्या फिक्स है, टू फिक्स है। I am grateful to you, मैं तुम्हारा कृतज्ञ हूँ, आभारी हूँ। Grateful to you, grateful for you नहीं, grateful to you.
श्योर ऑफ ये निश्चय होना, जैसे we are sure of her arrival, हमें पक्का निश्चय है कि वे आएगी ही आएगी, तो निश्चय होना, श्योर ऑफ, श्योर अबाउट नहीं होगा यहाँ पर, श्योर ऑफ। देखो मैं वही PREPOSITION बता रहा हूँ आपको जो कंफ्यूजन वाले हैं। तो श्योर ऑफ यानी निश्चय होना, तो we are sure of her arrival. अच्छा, नेक्स्ट है अवेल ऑफ। अवेल ऑफ यानी फ़ायदा उठाना, लाभ लेना। तो you must avail yourself of this opportunity, तुम्हें इस अवसर का लाभ उठाना ही चाहिए। तो you must avail yourself of, avail of यानी लाभ उठाना, फ़ायदा उठाना, तुम्हें अवश्य ही इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए। अब नेक्स्ट है एग्री टू और एग्री विद। तो याद रखना अगर वस्तु के साथ है तो टू का प्रयोग करेंगे और व्यक्ति के साथ है तो फिर विद का प्रयोग करेंगे एग्री के साथ। तो कैसे होगा देखिए, I agree to your proposal, मैं तुम्हारे प्रस्ताव से सहमत हूँ। तो प्रपोजल एक वस्तु है, इसलिए अपन इसके साथ किसका प्रयोग कर रहे हैं, अदृश्य चीज़ के साथ टू का। I agree to your proposal. लेकिन अगर कोई कहे मैं तुमसे सहमत हूँ तो I agree, I agree with you, मैं तुमसे सहमत हूँ। तो व्यक्ति के साथ है तो विद और वस्तु के साथ है तो टू। तो agree to, agree with. Come of, come of यानी संबंध रखना। तो he comes of a royal family, वे एक शाही परिवार से संबंध रखता है या वे शाही परिवार का, ही कम्स ऑफ। जैसे मान लो जिस तरह से बॉर्न ऑफ होता है उसी तरह से comes of, he comes of a royal family, वे एक शाही परिवार से हैं। कम्स के साथ, कम के साथ ऑफ का प्रयोग, संबंध रखना। इंडल्ज इन लिप्त होना, जैसे मान लो ही इंडल्ज इन गैम्बलिंग, वे जुआ, गैम्बलिंग होता जो है तस, तस्करी, जुआ मान सकते हैं, तो जुआ में जो है लिप्त था। ही इंडल्ज इन गैम्बलिंग, वह तस्करी या जुए में लिप्त था। तो इंडल्ज इन, इंडल्ज इन लिप्त होना, इसके साथ इन फिक्स होता है, हमेशा याद रखना, इंडल्ज के साथ इन ही आता है। तो पास्ट टेंस है, ही इंडल्ज्ड इन गैम्बलिंग, वह गैम्बलिंग में जो है लिप्त था। इनवाइट टू, इनवाइट, हम में से कई लोग इनवाइट इन का प्रयोग करते हैं लेकिन ये गलत है, इनवाइट टू होता है इसके साथ। तो he was invited to the party, उसको पार्टी में आमंत्रित किया गया। ही वॉज इनवाइटेड टू, ना कि इनवाइटेड इन द पार्टी, नहीं, he was invited to the party. Lay by यानी बचा के रखना, कोई चीज़ अपन बचा के रखते हैं तो ले बाई का प्रयोग करते हैं। तो we must lay by money for difficult times, हमें मुश्किल समय के लिए पैसे बचा के रखने चाहिए। ले बाई यानी बचा के रखना। टेक आफ्टर, टेक आफ्टर यानी सदृश्य होना, समान दिखना, एक जैसा दिखना, तो उसके लिए टेक आफ्टर का प्रयोग होता है। तो she takes after her mother, वे अपनी माँ जैसी दिखती है। Takes after. You take after your brother, तुम अपने भाई जैसे दिखते हो। तो यहाँ पर आप देखेंगे टेक आफ्टर यानी दिखना, एक जैसा, समान, समान चेहरा होना।
Put up with, put up with यानी सहन करना, टॉलरेंट करना। तो I can not put up with this, मैं यह सहन नहीं कर सकता। She can not put up with loss, वह हानि बर्दाश्त नहीं कर सकती, हानि सहन नहीं कर सकती। तो पुट अप विद का मतलब होता है सहन करना। प्रोसीड टू यानी प्रस्थान करना। प्रोसीड टू का मतलब क्या होता है? प्रस्थान करना। I shall proceed to Jodhpur tomorrow, मैं कल जोधपुर के लिए प्रस्थान करूंगा। तो I shall proceed to Jodhpur tomorrow. Repent of, repent of यानी पछतावा होना। He repented of his misbehaviour, उसको अपने जो है दुर्व्यवहार का पछतावा था, यानी उसने पछतावा किया। ही रिपेंटेड सेकेंड फॉर्म है, उसने पछतावा किया किसका? ऑफ हिज मिसबिहेवियर, अपने जो है दुर्व्यवहार का, जो खराब व्यवहार किया उसने उसका पछतावा किया। हियर ऑफ यानी सुनना। I have heard of his success, मैंने उसकी सफलता को सुन लिया है। I have heard of his success, उसकी सफलता को सुन लिया। तो हियर के साथ क्या आएगा? ऑफ। सेंड फॉर इन बुलाना, तो I sent for the doctor last night, मैंने कल डॉक्टर को बुलाया। सेंड फॉर, सेंड का मतलब भेजना नहीं होगा यहाँ पर, ये फ्रेजल वर्ब्स है और fixed prepositions है, तो सेंड के साथ किसका प्रयोग किया है? फॉर। आई सेंट, सेंड की सेकेंड फॉर्म होगी पास्ट टेंस होने से, तो I sent for the doctor last night, पिछली रात को मैंने डॉक्टर को बुलाया। तो ये फ्रेंड्स थर्टी इंपॉर्टेंट fixed prepositions थे जो हर एग्ज़ाम के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप उम्मीद करता हूँ आपको ये जो है वीडियो समझ में आया होगा। Thank you for watching this video.